तेरह तारीख दो हज़ार चौबीस, दिन शनिवार, पूरी दुनिया की नजर अमेरिका पर थी। देश में गहमा गहमी का माहौल था, चारों तरफ चुनाविया रैलियां हो रही थी, रोड पर ट्रैफिक जाम, मैदान में पॉलिटिकल लीडर्स की ललकार और उसके पीछे फॉलोअर्स की भीड़, ये सब इलेक्शंस में कॉमन होता है। उस दिन Pennsylvania के Butler शहर का भी यही नजारा था, जहां अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भाषण देने में बिजी थे और सब लोग उन्हें टकटकी लगाकर देख रहे थे। इन्हीं में से दो आंखें उस शिकारी की भी थी जिसका शिकार था डोनाल्ड ट्रंप। लेकिन इससे पहले किसी को कुछ पता चलता, एक गोली हवा को चीरती हुई आती है और सीधा डोनाल्ड ट्रंप के पास से निकलती है। देखने में यह हमला जानलेवा लग रहा था, लेकिन ट्रंप बच गए और गोली उनके कान को छूकर निकल गई। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप कोई पहले नहीं है, दुनिया के कई बड़े बड़े लीडर्स पर ऐसे अटैक्स हुए हैं और इसके बाद वो बहुमत से सत्ता में भी आए हैं। ऐसे में एक सवाल उठता है कि क्या ये अटैक्स पॉलिटिकल एजेंडा या जीत का कोई सीक्रेट है? क्या पॉलिटिकल लीडर्स खुद ही अटैक्स करवाते हैं? अगर नहीं तो जिस अमेरिका में बड़ा सा बड़ा दुश्मन भी पैर रखने से डरता है, वहां उन्हीं के लीडर्स पर अटैक कैसे हो सकता है, वो भी इतनी सिक्योरिटी के बीच? कैसे हर अटैक के बाद लीडर बहुमत से चुने जाते हैं? क्या अब ट्रंप की जीत पक्की है? और एक आधे को छोड़कर ऑलमोस्ट ऐसे अटैक्स में लीडर्स बच कैसे जाते हैं? आज की वीडियो में हम इन सवालों का पोस्टमार्टम करेंगे। ये है वर्ल्ड सुपर पावर अमेरिका, जो जियोपॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, ज्योग्राफिकली हर एंगल से स्ट्रांग और सेफ है। लेकिन हाल ही में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर हुए इस अटैक ने इसकी सेफ्टी पर भी सवाल खड़े कर दिए कि जब देश के बड़े बड़े लीडर सेफ नहीं है तो आम लोगों का क्या होगा। और ये सवाल लाजमी भी है क्योंकि ये अमेरिका में पहला इंसिडेंट ऐसा नहीं है। इस हमले ने तिरालीस साल पुरानी बात को ताजा कर दिया है, जब डोनाल्ड ट्रंप की ही पार्टी के नेता रोनाल्ड रीगन पर भी गोलियां चली थी। हमले में रीगन बुरी तरह घायल हो गए थे, लेकिन उनकी भी जान बच गई थी। मजेदार बात तो यह है कि इस घटना के तीन साल बाद अमेरिका में प्रेसिडेंसी election होते हैं, जिसमें रीगन ने रिकॉर्ड तोड़ वोटों से जीत हासिल की। ट्रंप और रीगन की तरह ही अब्राहम लिंकन, सोलोमन भंडारनायके, इंदिरा गांधी और बेनजीर भुट्टो जैसे दुनिया के बड़े नेताओं पर अटैक हुए। इसके बाद वो कई सालों तक सत्ता में बने रहे। वहीं जो लीडर अटैक में मारे गए तो उसका फाइनाइट उसकी पार्टी को मिल जाता है। अब अमेरिका में ट्रंप का पलड़ा भी भारी लग रहा है। एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग ट्रंप को भारी संख्या में सिंपैथी वोट मिल सकता है। वोट की एक किस्म अलग ही है जो नेताओं को अक्सर जीत दिलाती है। ये हम नहीं, कैम्ब्रिज डिक्शनरी कहती है। डिक्शनरी के अकॉर्डिंग ये वो पॉइंट है जब बहुत से लोग किसी शख्स को इसलिए चुनते हैं क्योंकि कुछ ही समय पहले उस पर अटैक हुआ होता है और उसके साथ कोई हादसा हुआ होता है। राजनीति की हिस्ट्री को अगर देखें तो ये घट चुकी घटनाएं कहती है कि ट्रंप की पॉपुलैरिटी अब तेजी से ऊपर आ सकती है। असल में जिन नेताओं पर भी ऐसे सीरियस अटैक हुए हैं, पब्लिक हमेशा उनके सपोर्ट में उतरती आई है। इसमें वो लोग भी होते हैं जो पहले दूसरी पार्टी के सपोर्ट नारे लगाते हैं, जैसे ट्रंप के केस में हुआ, जिनके सपोर्ट में आम लोग ही नहीं बल्कि कई बड़े नाम भी मैदान में उतर गए हैं। अमेरिकी खरबपति बिल अकमैन से लेकर एलॉन मस्क तक ने ट्रंप को डायरेक्ट सपोर्ट किया है। अब इस अटैक का ये जीत से क्या लेना देना है, इसे हिस्ट्री के कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। अगर पिछले एक दो सालों की बात करें तो सबसे लेटेस्ट एग्जाम्पल पूर्व पाकिस्तानी पी एम इमरान खान का है। बात तीन नवंबर दो हज़ार बाईस की है, जब इमरान का काफिला पंजाब के वजीराबाद इलाके में पहुंचा था। तभी इमरान खान जिस कंटेनर पर मौजूद थे उस पर ताबड़तोड़ अटैक होता है। इस दौरान तीन से चार बुलेट्स इमरान खान के पैर में लगती हैं। इसके बाद उन्हें लाहौर के शौकत खानम अस्पताल में ले जाया जाता है, जहां ऑपरेशन के जरिए पैर में से गोली निकाल दी जाती है। मजेदार बात तो यह है कि इस गोली कांड के बाद इमरान खान की पॉपुलैरिटी काफी तेजी से बढ़ जाती है, जिसका रिजल्ट ये निकला कि जिस पी टी आई पार्टी पर चुनाव से पहले बैन लगा दिया गया था, उस पार्टी ने तीन महीने बाद होने वाले चुनाव रिकॉर्ड तोड़ वोट हासिल किए। इस दौरान इमरान खान के तिरानवे सांसदों की जीत हुई, जबकि नवाज शरीफ की सत्ताधारी पार्टी पी एम एल एन इसको सिर्फ पचहत्तर वोटों पर जीत मिली। इससे पहले सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार सात को भी पाकिस्तान में ऐसा ही इंसिडेंट देखा गया था। तब वहां आम चुनाव होने वाले थे। पूर्व प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो रावलपिंडी के लियाकत बाग में एक रैली कर रही थी, लेकिन जैसे ही रैली खत्म करके वो इस्लामाबाद के लिए रवाना हुई, तभी उनके काफिले के पास भीड़ उमड़ पड़ी जो नारेबाजी कर रही थी। लेकिन जैसे ही लोगों का अभिवादन करने के लिए वो अपनी कार से बाहर निकली, तभी वहां तीन गोलियां चलती है और एक बम विस्फोट होता है। इस अटैक में बेनजीर भुट्टो मारी गई। इसके बाद उन पर अटैक करने वाले ने खुद को भी मार लिया। वहीं धमाके में करीब पच्चीस लोगों को भी मौत हो गई। इसके बाद उनके पति आसिफ अली जरदारी ने पत्नी का हवाला देकर देश की हिफाजत का वादा किया। नतीजा ये हुआ कि साल दो हज़ार आठ में वो पाकिस्तान के राष्ट्रपति बने, जबकि उन पर करप्शन के आरोप थे, लेकिन सहानुभूति की लहर ने उन्हें भरपूर वोट दिया। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, भारत की भी यही कहानी है। बात इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी की है। उस दिन अच्छी खासी धूप वाली सर्द सुबह थी। उस वक्त भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, जिनके लिए ये काफी बिजी स्केड्यूल वाला दिन था। एक्चुअली पीटर उस्तिनोव उन पर डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए आए थे, जिनसे मिलने के लिए इंदिरा गांधी अपने घर से बाहर निकली। बाकी तो सब कुछ ठीक था, लेकिन गलती ये हुई कि उस दिन कैमरे पर अच्छा दिखने के लिए उन्होंने अपनी बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी, जबकि उस वक्त लगातार धमकियां मिल रही थी। सिक्योरिटी के लिहाज से उन्हें बुलेट प्रूफ जैकेट पहनने के लिए कहा गया था। खैर, इंदिरा गांधी के बाहर आते ही सिक्योरिटी गार्ड बेअंत सिंह और सतवंत सिंह ने हमेशा की तरह उन्हें नमस्ते कहा। इंदिरा ने भी आगे बढ़कर दोनों को नमस्ते कहा। इतने में बेअंत ने पॉइंट थ्री एट बोर की सरकारी रिवॉल्वर इंदिरा गांधी पर तान दी और कुछ पल के सन्नाटे के बाद तीन बार गोलियों की आवाज आई। तभी सतवंत ने भी स्टेन गन से गोलियां दागनी शुरू कर दी। कुछ ही पल में स्टेन गन की पच्चीस गोलियों की मैगजीन खाली कर दी गई, जिसके बाद इंदिरा गांधी वहीं पर ढेर हो गई। उनके शरीर पर गोलियों के तीस निशान थे, जबकि उनकी बॉडी से इकतीस गोलियां निकाली गईं। इंदिरा के मर्डर के बाद देश में आम चुनाव हुए। तब देश ने पांच सौ चौदह में से चार सौ चार सीटें कांग्रेस को दी। लगभग छह साल इतिहास फिर दोहराया और उन्नीस सौ इक्यानवे में एक चुनावी रैली के दौरान पी एम राजीव गांधी की हत्या कर दी गई। ये वो वक्त था जब देश भर में राम मंदिर रथ यात्रा की लहर थी, जिसने बी जे पी को मजबूत कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग तब बी जे पी की सरकार बननी तय लग रही थी, क्योंकि पहले चरण की वोटिंग हो चुकी थी जिसमें कांग्रेस का प्रदर्शन कुछ नहीं था। लेकिन उस वक्त राजीव गांधी की हत्या ने पूरे चुनाव का रुख मोड़ दिया। दूसरे में कांग्रेस को सैंतालीस ज्यादा सीटें ज्यादा मिली। कुल मिलाकर पांच सौ तेईस सीटों में से कांग्रेस ने दो सौ चवालीस सीटें हासिल की और सत्ता में जाकर बैठ गई।
ऐसे ही पूर्व ब्राजीलियन राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो पर भी साल दो हज़ार अठारह में एक इवेंट के दौरान चाकू से हमला हुआ था। इससे बोल्सोनारो की इमेज काफी बदली, वो लोगों के बीच पॉपुलर होते चले गए, यहां तक कि साल दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में उन्हें जीत भी मिली। ऐसा ही कुछ श्रीलंका में भी देखने को मिला था, जबकि इन सब की शुरुआत श्रीलंका से ही हुई थी। ये बात छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ उनसठ की है, जब एक बौद्ध चरमपंथी ने उस वक्त के पी एम सोलोमन भंडार नायके की गोली मार दी थी। सोलोमन पर हुए इस अटैक के बाद उनकी पत्नी सिरीमाओ भंडार नायके ने पार्टी और election प्रोपेगेंडा की कमान संभाली। चुनाव प्रचार के दौरान वो फूट फूट कर रोती थी, तब इसकी वजह से ही ऑपोजिशन ने उन्हें विपिंग विडो यानी रोने वाली विधवा का नाम दिया था। खैर, वो जनता के बीच भावुक होकर उतरती और दिवंगत पति द्वारा किए गए वादों को दोहराती, जिसका उसे खूब फायदा मिला। उसे श्रीलंका की जनता का साथ भी मिला और वहां की सत्ता भी। ये कहानी फिर अमेरिका में रिपीट हुई। तीस मार्च उन्नीस सौ इक्यासी का दिन था और जगह वॉशिंगटन डी सी का हिल्टन होटल। तब अमेरिकी राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन कड़ी सुरक्षा के बीच एक लेबर मीटिंग में भाषण दे रहे थे, लेकिन भाषण खत्म होने के बाद जैसे ही वो कार की तरफ बढ़ते हैं, तभी जर्नलिस्ट के बीच से निकलकर एक शख्स रीगन के सामने आता है और उन पर छह की छह गोलियां दाग देता है। वो गोलियां पॉइंट टू टू कैलिबर की थी, जो रीगन के हार्ट को छूकर बाएं फेफड़े में जाकर लगती हैं। उन्हें तुरंत जॉर्ज वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है। बड़ी बात यह थी कि छह गोलियां लगने के बाद भी उनकी जान बच जाती है और वो अगले ही दिन हॉस्पिटल से काम करना शुरू कर देते हैं। ये अटैक रीगन के राष्ट्रपति बनने के केवल उनहत्तर दिन बाद ही हुआ था, जिसने उनकी पॉपुलैरिटी में चार चांद लगा दिए। माना जाता है कि इस हमले के बाद उन्हें काफी सिंपैथी मिली, जिसकी वजह से उनकी कई विवादित नीतियों पर भी बवाल नहीं हुआ। वहीं उन्नीस सौ चौरासी में हुए election में उन्हें फिर से जनता ने अपना राष्ट्रपति चुन लिया। अब इस अटैक का ट्रम्प को कितना फायदा मिलेगा, इसके समझने के लिए हम ट्रम्प के केस को स्टडी कर लेते हैं, जिसमें आपके कई सवालों के जवाब छिपे हैं। एक्चुअली बात Pennsylvania के Butler शहर की है, जहां छह बजकर दो मिनट हो रखी थी। वहां भारत में तब रात के तीन बज रहे थे। खैर, डोनाल्ड ट्रम्प माइक पकड़ते हैं और उनके भाषण की शुरुआत इलीगल रेफ्यूजीज के मुद्दे से होती है। वो दावा करते हैं कि उनके समय में इलीगल बॉर्डर क्रॉसिंग कम थी, लेकिन बाइडेन के टेन्योर में यह संख्या काफी बढ़ गई है। उन्होंने हमारे देश का क्या हाल कर दिया है। वो अपनी लाइन पूरी कर पाते इससे पहले उनको झटका सा लगा। कोई चीज उनके राइट कान से छूते हुए तेजी से निकली। ट्रम्प ने अपना कान पकड़ा और नीचे झुक गए। इसके बाद सीक्रेट सर्विस एजेंट्स ने तुरंत उनको चारों तरफ से घेर लिया। तभी लगातार कई गोलियां चलने की आवाज आई, लेकिन ट्रम्प बाल बाल बच गए। एजेंट ने कंफर्म करने के लिए पूछा, क्या सब कुछ ठीक है? तभी दूसरी तरफ से जवाब आया, shooter is in. इसके बाद ट्रम्प मुट्ठी भींचते हैं और भीड़ चिल्लाती है। यू एस ए में इस इंसिडेंट के कई सारे मायने निकाले गए। सोशल मीडिया पर कई तरह की कॉन्स्पिरेसी थियरीज चलने लगी। किसी ने कहा कि यह हमला ट्रम्प के पॉलिटिकल ओपोनेंट्स ने करवाया, कोई बोला कि ट्रम्प ने खुद ही अपने ऊपर यह अटैक कराया है। अब इनमें से कौन सी बात सच है, ये अभी तक कहा नहीं जा सकता, लेकिन कहीं ना कहीं इस अटैक ने ट्रम्प की जीत को नब्बे परसेंट तक तय कर दिया है। और अगर हिस्ट्री को देखें तो ये चीज अट्ठानवे परसेंट पक्की है, क्योंकि अभी तक दो एक्सपेक्टेशंस देखने को मिल रही हैं, जब जनता का साथ और सिंपैथी तो मिली है लेकिन वोट नहीं। एक्चुअली साल उन्नीस सौ बारह में पूर्व राष्ट्रपति थियोडोर रूजवेल्ट पर चुनावी कैंपेन के दौरान गोलीबारी हुई। गोली निशाने पर लगी, लेकिन रूजवेल्ट की जेब में मेटल का चश्मा और भाषण की मोटी कॉपी रखी थी, जिसकी वजह से गोली का असर उतना नहीं हुआ। हालांकि वो बुरी तरह जख्मी हो गए थे, लेकिन रूजवेल्ट जख्मी होकर भी भाषण देने की जिद पर अड़े रहे। इसके बाद उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ एकदम से ऊपर चला गया। बावजूद इसके वो चुनाव हार गए। वहीं Republican leader Gerald Rudolph Ford राष्ट्रपति पद के लिए दूसरी बार खड़े होने की तैयारी में थे। जब उन्हें मारने की कोशिश हुई तब उन्हें खूब पॉपुलैरिटी मिली, लेकिन election में वो डेमोक्रेटिक नेता जिमी कार्टर से हार गए। और ये दोनों केसेस अमेरिका के ही हैं, इसलिए ट्रम्प के जीतने के अट्ठानवे परसेंट चांसेस तो हैं। वहीं अगर इस सवाल पर अगर बात करें कि क्या सच में पॉलिटिकल लीडर्स खुद पर अटैक करवाते हैं, तो अभी तक ऐसा कुछ खुलकर सामने नहीं आया है। वहीं ऐसे अटैक्स में कई लीडर्स की मौतें भी हुई हैं, इसलिए अभी इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन आपको क्या लगता है, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और जाने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।